नमस्कार, Kahani Sangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे कि एकादशी को तुलसी दल नहीं तोड़े जाते तो कौन सा उपाय करें जिससे श्री हरि विष्णु की कृपा हम पर बनी रहे और हमारी एकादशी पूजन सार्थक हो। एकादशी को तुलसी पूजन हमेशा शालिग्राम के साथ करें। हम सभी चाहते हैं कि हमारा घर धन धान्य से भरा रहे और हमारा घर सुख समृद्धि से परिपूर्ण बना रहे। इसके लिए हमें ekadashivrat जो श्री हरि को अत्यधिक प्रिय है वह करें। यदि हमें सही विधि का ज्ञान है तो हमारे घर के सभी अनिष्ट दूर हो जाते हैं। वह हमारे पुत्र पौत्र सभी को आरोग्य सुख की प्राप्ति होती है। दर्शकों, हर सनातन धर्म मानने वाले व्यक्ति के घर आँगन या छत पर यह अद्भुत चमत्कारी तुलसी का पौधा अवश्य ही होता है। और नहाने के बाद तुलसी के पौधे में हम हिंदू धर्म में जल अवश्य अर्पित किया जाता है। यह पौधा हम प्रत्यक्ष देवी के रूप में मानकर उसका पूजन करते हैं। हमारे शास्त्रों के अनुसार जिस घर में यह दैवी वृक्ष होता है उस घर की छोटी-छोटी बला स्वतः ही टल जाती है। जब भी आप सुबह स्नान आदि कर तुलसी माँ को जल अर्पित करें तो आपकी जो भी परेशानी हो माँ के समक्ष कहें। प्रतिदिन आप उनसे अपनी समस्या के समाधान के विषय में कहोगे तो श्री हरि व माता तुलसी की कृपा से सभी परेशानी शीघ्र ही हमेशा के लिए दूर हो जाएँगी और आपको ऐसा प्रतीत होगा आपकी परेशानी अब धीरे-धीरे समाप्त हो रही है। दर्शकों, हमारे शास्त्रों में एकादशी की तिथि को तुलसी के पौधे का स्पर्श वर्जित बताया गया है और बिना तुलसी दल के अर्पित किए बिना श्री हरि की पूजा भी अधूरी मानी जाती है। तो आप एक दिन पहले ही तुलसी दल तोड़ कर रखें। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, रविवार, मंगलवार, मकर संक्रांति आदि ऐसी तिथियाँ हैं जिनमें तुलसी दल नहीं तोड़े जाते। आप ग्यारह दिन पहले तोड़े गए तुलसी दल को भी श्री हरि को भोग लगा सकते हो। सिर्फ आपको निषिद्ध तिथियों का स्मरण अवश्य ही बना रहे। तुलसी पूजा की एक विशेष विधि जो एकादशी तिथि में की जाती है। एकादशी तिथि को श्री हरि विष्णु, शालिग्राम आदि की पूजा करें। यदि शालिग्राम आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, श्री हरि की प्रतिमा जिसमें श्री हरि के साथ माता लक्ष्मी न हो, ऐसी प्रतिमा को तुलसी के गमले में रख लें। फिर धूप दीप कपूर आदि से पूजा करें। फिर माता तुलसी की पूजा करें। ऐसा करने से मनुष्य के जन्म जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। ये पूजा आप यदि एकादशी व्रत नहीं रखते हैं तो भी आप पूजा कर अपने कष्टों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप कामकाजी हैं और पूजा के लिए आपके पास पर्याप्त समय नहीं है तो श्री हर की कोई प्रतिमा या तस्वीर भी नहीं है। ऐसी अवस्था में आप एकादशी को तुलसी माँ पर जल अर्पित न करें। जब भी एकादशी को तुलसी माता की पूजा करें तो गमले में जिसमें तुलसी का पौधा स्थापित है, उसमें श्री हरि की प्रतिमा रखकर उस पर पंचामृत से स्नान श्री हरि को कराएँ। श्री हरि के साथ माता तुलसी को भी जल अर्पित कर सकते हैं। बिना हर की प्रतिमा रखे माता तुलसी को एकादशी के दिन स्पर्श न करें। शाम को आप माता तुलसी में धूप दीप रखकर उनकी स्तुति कर सकते हैं और यदि श्री हर विष्णु तुलसी साथ में हैं तो आप विधिवत पूजा परिक्रमा जलाभिषेक कर सकते हैं। श्री हरि की पूजा या मंत्र का जाप करने से माता रानी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। इसलिए एकादशी तिथि को भगवान श्री हरि विष्णु के द्वादशाक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र की कम से कम एक माला जरूर करें। दर्शकों, वैसे तो तुलसी गायत्री मंत्र है, पर श्री हरि का मंत्र माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए रामबाण का कार्य करता है। एकादशी के दिन भगवान श्री हरि व माता तुलसी को भोग अन्न का भूलकर भी न लगाएँ। हमारे शास्त्रों के अनुसार एकादशी को माता तुलसी का पूर्ण व्रत होता है। ऐसे में यदि आप फल चढ़ाएँगे तो अच्छा है। यदि आप धूप दीप से केवल पूजा करते हैं तो माता रानी की कृपा के पात्र बन सकते हैं। ऐसा करने से एकादशी के साथ साथ आपको तुलसी पूजन का भी पूरा लाभ प्राप्त होगा। यह कार्य जब आप करेंगे तो थोड़े ही समय में आपको अपने जीवन में इसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। जब भी आप जल अर्पित करें तो एक मिनट पौधे के पास खड़े होकर ध्यानपूर्वक माता रानी को देखकर मन ही मन में अपनी कामना को जरूर कहें। ये नहीं है कि आपने जल चढ़ाया और शीघ्र ही माता रानी का स्मरण किए बिना वहाँ से चले गए। यदि आप तुलसी माता को दीपक जलाना चाहती हैं तो सबसे श्रेष्ठ समय शाम का है, और यदि आप सुबह को दीपक जलाना चाहती हैं तो ब्रह्म मुहूर्त में ही जलाएं। शाम को तुलसी माता के पास देसी घी का दीपक जलाने से अखंड सौभाग्य के साथ धन वैभव व ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। ये बहुत ही कारगर उपाय है श्री हरि को प्रसन्न करने का यह आसान उपाय। इसके अलावा प्रत्येक गुरुवार को माता रानी के ऊपर गाय के दूध को ज़रूर छिड़कें, जिससे आपका संपूर्ण पूजन सार्थक होगा। दर्शकों, ये थी हमारी आज की प्रस्तुति। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।